जे श्रीहरी, इस वीडियो में हम जानेंगे निर्जला एकादशी व्रत के बारे में, क्या है इसका महत्व पूजा विधी और पारण समय? वीडियो शुरू करते हैं निर्जला एकादशी का व्रत भगवान विश्नु को समर्पित है इस दिन श्रीहरी की विधीवत पूजा करने वेवरत करने से भक्त की मनुकामना पूरी होती है साल भर में कुल 24 एकादशी तिथी आती हैं जिसमें नर्जला एकादशी का विशेश महत्व है इसे भीम सेन एकादशी भी कहा जाता है इस बार नर्जला एकदशी 31 मई 2023 बुद्वार को है हिंदु पंचान के अनुसार जेस्ट मास के शुकल पक्ष की एकदशी को नर्जला एकदशी कहते हैं माननता है कि इस दिन भगवान विष्णु की विदिवत पूजा की जाती है इस वरत के पुन्य प्रभाव से दिरगायू और मोक्ष की प्राप्ती होती है यदि आपने साल में एक भी एकदशी का वरत नहीं किया है और आप निर्जला एकदशी का वरत करते हैं तो आपको साल भर की सभी एकदशी के समान पुन्य फल की प्राप्ती होती है क्या करें निर्जला एकदशी वाले दिन आईए जानते हैं निर्जला एकदशी के दिन सुभा जल्दी उठकर सूर्यदेव को जल चड़ाएं इसके बाद पीले रंके वस्त्र धारन करके भगवान विश्नु की पूजा करें उन्हें पीले फूल पंचामरत अर्पित करें इस दिन एक गूंट भी जल का सीवन नहीं करना होता इस दिन जल और जल से भरे पात्र का दान करना बेहत शुब माना जाता है अगर आपका स्वास्थ सही नहीं है तो ऐसी स्थिती में आप दिन भर उपवास के दौरान गुन-गुने पानी में नीमबू डाल कर पीए अगर आप बिल्कुल भी उपवास नहीं रख सकते हैं तो उपवास के दौरान फल भी खा सकते हैं इस दिन श्री हरी और माता लक्ष्मी के मंत्रों का जाप करें। एकादशी के दिन रात में सूना नहीं चाहिए। इस दिन रात बर भगवान विश्नु की उपासना करनी चाहिए। भीम ने भी रखा था निर्जला एकादशी का व्रत इसलिए इस व्रत को भीम सेन एकादश कि मृत्यू के बाद मोक्ष की प्राप्ती हो। उनको पुन्य प्राप्त हो। वे चाहते थे कि कोई एक ऐसा वृत हो, जिसे करने से वे पाप मुक्त हो जाएं और मोक्ष भी मिल जाएं। तब उनको निर्जला एकादशी व्रत रखने को कहा गया। रिशी मुन्यों के सुझाव पर उन्होंने निर्जला एकादशी का व्रत रखा। व्रत के पून्य प्रभाव और विश्नु कृपा से वे पाप मुक्त हो गए और अंत में मोक्ष को प्राप्त हुए। हिंदू पंचांग के अनुसार एकादशी तिथी तीस मई को दोपाहर एक बचकर साथ मिनट पर शुरू होगी और इसका समापन 31 मई को दोपहर एक बचकर 45 मिनट पर होगा। निर्जला एकादशी के दिन बन रहे कई सुब सैयोग। इस साल निर्जला एकादशी के दिन सर्वार्थ सिद्धी का सुब सैयोग बन रहा है। सर्वार्थ सिद्ध का योग सुभा 5 बर कर 24 मिनट से सुभा 6 बजे तक रहेगा जान लेते हैं निर्जला एकादशी व्रत पारण कैसे करें निर्जला एकादशी के अगले दिन सुभा जल्दी उठकर सूर्यदेव को जलर्पित करें इसके बाद निर्धनों को अन वस्त्र और जल का दान करें इसके बाद नीम्बू पानी पी कर व्रत का समापन करें यहाँ पर शर्बत और मीठा पानी भी लिया जा सकता है व्रत के तुरंत बाद पहले हलका भोजन करें ब्रामणों और जरूरत मंदों को दान करने के बाद ही व्रत खोलना चाहिए व्रत पारण का समय क्या होगा तो निर्जला एकादशी व्रत पारण एक जून को किया जाएगा व्रत पारण का सुब समय एक जून को सुभा पांच बच कर चौबिस नट से आट बच कर दस मिनट तक रहेगा निर्जला एकादशी का क्या महत्व है एकादशी के दिन भगवान विष्णू के मंत्र का जाप कर पूरे विधिविदान से पूजा आर्चना करने चाहिए इस दिन महिलाएं अखंड सो भागे की कामना के लिए जल से भरे मटके का दान भी करती है धार्मिक मानिता के अनिसार निर्जला एकादशी का वरत करने से सभी पापों से मुक्ति मिल जाती है इस वरत को करने वाले व्यक्ति के लिए स्वर्व के द्वार भी खुल जाते है निर्जला एकादशी का वरत जल के महत्व को बताता है जेस्ट मास में पढ़ने के कारण इस दिन शीतलता प्रदान करने वाली वस्तुमों का दान करना सबसे ज़्यादा शुब माना जाता है इस महिने में तेज गर्मी पढ़ती है इसलिए निर्जला एकादशी पर गर्मी से राहत दिलाने वाली वस्तूमों का दान करना सबसे शुब माना जाता है निर्जला एकादशी के दिन किसी जरुरत मंद्र्यक्ती को जूते दान करना शुब माना गया है निर्जला एकादशी की पूजा विधी के बारे में बात करते हैं नहाने के बाद सबसे पहले घर के मंदिर में दीप प्रजलित करना चाहिए नमबर दो भगवान विश्णू का गंगा जलसे अभिशेक करने के बाद फूल और तुलसी पत्र चड़ाना चाहिए भगवान को सात्विक चीजों का भोग लगाना चाहिए इसके पसचात एकादशी व्रत कता पढ़नी चाहिए और आरती करनी चाहिए भगवान विश्णू के साथ ही माता लक्ष्मी की पूजा जरूर करनी चाहिए संभव हो तो शंक बजाकर पूजा का आरंब करना चाहिए कैसी लगी जानकारी कमेंट सेक्षन में बताएं जे श्री हरी जरूर लिखें इसी तरह की और वीडियोज के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें